Hey everyone, welcome back to my new video. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं एकदम बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे एंड इस टाइम हमारा वीडियोस देख रहे होंगे। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इवनिंग के टाइम बहुत ही प्यारा सा मौसम था जिसे मैंने थोड़ा सा कैप्चर कर लिया आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए। एंड आज मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसे tips शेयर करूंगी जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो यहाँ पे हम शुरुआत कर रहे हैं मॉर्निंग के टाइम से। तो जैसा कि मॉर्निंग में हमें सबसे पहला काम होता है टिफ़िन बनाना या बच्चों के लिए लंच बॉक्स तैयार करना, ब्रेकफास्ट तैयार करना। उसके लिए आप बहुत ही हेल्दी सा नाश्ता बना के तैयार कर सकते हो। जैसे कि हम इस तरीके से जो है चना या मूंग को भिगोते हैं खाने के लिए। बहुत सारे लोग जो है कच्चा खाना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, जो कि स्वास्थ्य के लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक भी होता है। एंड जो कच्चे इस तरीके से नहीं खाते हैं तो आप उनके लिए बहुत ही अच्छा सा हेल्दी सा नाश्ता तैयार करके रख सकते हो। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या करना है, इस मिक्सचर को लेना है और लेने के बाद इसको अच्छे से ग्राइंड करके एक स्मूदी सा पेस्ट बना के तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे मैं चना और मूंग को दोनों को एक साथ भिगो के रात में ही रख दिया हुआ था। जब भी आप इस तरीके से नाश्ता तैयार कर रहे हैं, इसको अगर मॉर्निंग में बना रहे हैं तो हो सके तो आप रात को ही इसको अच्छे से सोक करके रखें। तो यहाँ पे मैं डाल दी हूँ। उसके बाद यहाँ पे हम थोड़ा सा तीखापन लाने के लिए, क्योंकि आप मिर्ची में इसी टाइम ग्राइंड कर देंगे तो इसी के साथ मिक्स हो जाएगा, नहीं तो आप अलग से डालेंगे तो बच्चे के लिए काफ़ी ज़्यादा तीखा हो जाएगा। तो अगर छोटे बच्चे के लिए बना रहे हैं तो आप ये ट्रिक ज़रूर करिएगा। आप मिर्ची को इसी के साथ फाइन सा पेस्ट बना के तैयार कर लेना है। तो दोस्तों इसमें मैं थोड़ा सा पानी भी ऐड कर दे रही हूँ, क्योंकि पानी जब मैं डाल दूँगी तो ये जो हमारा पेस्ट होगा बहुत ही स्मूदी सा बन के तैयार हो जाएगा। तो चलिए हम इसको कर ले रहे हैं। तो यहाँ पे इस तरीके से मैंने पेस्ट बना के तैयार कर लिया हुआ है। इसको एक अलग से हम बर्तन में निकाल लेंगे। तो ये देख सकते हैं बहुत ही प्यारा सा इसका जो है पेस्ट बन के तैयार हो गया। अब इसमें हम कुछ चीज़ें ऐड करेंगे, जैसे कि आप वेजिटेबल्स वगैरह ऐड करना चाहती हैं तो कर लीजिए। यहाँ पे मैं टमाटर और जो है ऑनियन को अच्छे से ग्राइंड कर लिया हुआ था, उसको बारीक चॉप करने के बाद मिक्स कर दिया हुआ है। इसमें अब जाएंगे जीरा। यहाँ पे मैं एक छोटे चम्मच के लगभग जो है जीरा डाल दे रही हूँ। उसके बाद ये थोड़ा सा इसका जो फ्लेवर हो अच्छा सा आए, इसके लिए यहाँ पे मैं तीन चार काली मिर्च को अच्छे से कूट ली हूँ। ध्यान रखना है जो भी चीज़ आप डाल रहे हैं थोड़ा सा उसको दरदरा ही रखेंगे, तभी उसका फ्लेवर बहुत ही टेस्ट अच्छा आएगा। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा डाल दे रही हूँ मीठा सोडा। इससे जो है हमारा ये नाश्ता बहुत ही जाली सा फ्लफी बन के तैयार हो जाएगा। अब जाएगा इसमें स्वाद के अनुसार नमक। इसी टाइम हम सारे चीज़ को ऐड कर दे रहे हैं। अगर आपको यहाँ पे इसको बहुत ज़्यादा तीखा बनाना है, बहुत ज़्यादा स्पाइसी खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हैं दोस्तों। फ़िलहाल मैं यहाँ पे स्किप करने वाली हूँ क्योंकि मैंने पहले ही दो मिर्च को इसमें ऑलरेडी डाल के रखा हुआ है।
अब इसमें मैं थोड़ा सा डालूँगी चाट मसाला, इससे हमारा जो नाश्ता है बहुत ही चटपटा बन के तैयार होगा, बच्चे बड़े ही खुशी मन से इसको खाएँगे। अब इन सारी चीज़ों को हम मिला लेंगे। बहुत ही फाइन सा हमारा पेस्ट बन के तैयार हो गया है। तो आप लोग देख सकते हैं इस बैटर को हमें ना बहुत ज़्यादा पतला रखना है ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा रखना है। तो फाइनल में ये बन के कंप्लीट हो गया है। चलिए अब इससे हम इसको बना ले रहे हैं नाश्ता। तो इस तरीके से हम पैन रखेंगे, उस पर थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और यहाँ पे आप जिस तरीके से आपको बनाना हो आप छोटे-छोटे पीसेज में कुछ इस तरीके से बना लेंगे। इसको उलटते पलटते अच्छा सा कलर आने तक बना लेंगे। तो फाइनल में हमारा ये बन गया है बहुत ही हेल्दी सा टेस्टी सा चटपटा नाश्ता, जिसे आप morning breakfast में और लंच में बच्चों के लिए दे सकते हैं। एंड नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों यहाँ पे बहुत ही, जो कि हम अक्सर इस प्रॉब्लम से जूझते रहते हैं, जैसे कि कभी-कभी हम आलू का पराठा वगैरह बनाना स्टार्ट करते हैं तो जो हम आलू का बैटर तैयार करते हैं उससे क्या होता है, हमारा जो उसका अंदर की फीलिंग्स होती है, आलू की फीलिंग्स होती है, बहुत ज़्यादा ढीला होता है, जिससे हमारी पूरी पराठा कुछ भी बनाते हैं ना तो एकदम से फट जाता है। अगर आपको जो फीलिंग्स है बहुत ही परफेक्ट बनाना है तो आपको ये काम ज़रूर से कर लेने हैं। आपको करने क्या है, कुछ स्पाइसेस मसाला ऐड करने के बाद सींगदाना को अच्छे से भून करके फाइन सा इसका एक पाउडर बना लेना है। उसके बाद जब भी आप आलू का बैटर तैयार कर रहे हैं, फीलिंग्स तैयार कर रहे हैं, उसमें इस तरीके से आपको ऐड कर देने हैं। उसके बाद दोस्तों आप कोई भी स्नैक्स बनाइए या पराठा पूरी जो भी बनाएंगे बहुत ही परफेक्ट बन के रेडी होगा। तो अगर आप भी आलू के बहुत ही ढीलापन से परेशान है, क्योंकि बहुत ज़्यादा आलू जो है पानी छोड़ते रहते हैं, तो उसको हम इस तरीके से फीलिंग्स तैयार करते हैं तो बहुत ज़्यादा वो ढीला रहता है, बहुत ज़्यादा पतला रहता है, हमें बनाने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो आप ये ट्रिक फॉलो कर सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट आइडिया की तरफ। तो यहाँ पे मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ कुछ cooking hacks एंड कुछ क्लीनिंग। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा, अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना। और हाँ, इसमें से आप लोगों को कौन सी tips ज़्यादा पसंद आई है एक कमेंट में ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ आप कहाँ से देख रहे हैं ये भी ज़रूर बताइएगा। तो चलते हैं अगली tips देख लेते हैं हम। तो अगली tips है दोस्तों पॉलीथीन को लेकर के। तो यहाँ पे मैं पॉलीथीन का बहुत ही बेस्ट यूज दिखाऊंगी आपके किचन के लिए। तो जैसे कि यहाँ पे मैं पॉलीथीन के अंदर डाल रही हूँ तवे के। अभी आप सोच रहे होंगे कि पॉलीथीन के अंदर तवे डालने से क्या होगा, इससे क्या फ़ायदा होंगे। तो बहुत ही बेस्ट सा एक hack है दोस्तों, आप ट्राई ज़रूर करिएगा। जैसे कि हम रोटी वगैरह बना लेते हैं और हम तवे के रख देते हैं, क्योंकि हम मॉर्निंग में अक्सर बनाते हैं और शाम के टाइम हम जो है यूज़ करते हैं, उसके बाद ही तवा को क्लीन करते हैं। तो ऐसे में बहुत ही बेस्ट आइडिया है, आप पहले तवा का ठंडा करिए और तवा को ठंडा करने के बाद आपने करना क्या है, तवे को इस पॉलीथीन के अंदर डाल देने हैं। इससे फ़ायदा क्या होंगे अभी मैं आप लोगों को बता रही हूँ। जैसे कि गर्मी के सीज़न में ना छिपकली वगैरह हमारे किचन में आते रहते हैं, तो ऐसे में हमारा तवा खुला रहता है तो उस पर उसके चलने के चांसेस रहते हैं, कॉकरोच वगैरह रहते हैं या कोई भी ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि हमारे इस तवे को गंदा कर सकती हैं, हम इस पर फिर से रोटी नहीं बना सकते हैं। तो आपने करना क्या है, कुछ इस तरीके से तवे के ऊपर पॉलीथीन को लगा के रख देने हैं। उसके बाद आपको जब भी तवे को यूज़ करना है आप यूज़ कर सकते हैं। इस पर किसी भी प्रकार के कोई भी जानवर नहीं जा पाएगा, आपका तवा जो है एकदम से साफ़ सुथरा क्लीन रहेगा। सो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए नए hack के साथ, तब तक के लिए बाय।